जब हम इतिहास की किताबों में उपनिवेशवाद यानी colonialism का अध्ययन करते हैं तो इस पूरे विषय से जुड़े तमाम जो डायमेंशंस हैं, जो तमाम आयाम हैं, वो हमारे सामने निकल कर आते हैं। लेकिन जो एक डायमेंशन जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है लेकिन जिस पर बहुत ज़्यादा बात नहीं की जाती है, वो है जलवायु परिवर्तन का विषय। दरअसल कई जानकार ऐसे भी हैं जो वर्तमान जलवायु परिवर्तन की समस्या को colonialism यानी उपनिवेशवाद से जोड़कर देखते हैं और इसी विषय के महत्व को देखते हुए हाल ही में IPCC यानी intergovernmental panel on climate change ने अपनी हालिया रिपोर्ट में पहली बार उपनिवेशवाद और जलवायु परिवर्तन के बीच संबंध को स्थापित करने की कोशिश की है। तो जाहिर तौर पर ये जो पूरा विषय है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। आज इस वीडियो में हम इसी विषय से संबंधित तमाम पहलुओं को जानने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS की इस नई वीडियो में। वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को समझ लेते हैं। तो वीडियो में सबसे पहले हमने न्यूज़ यानी खबर की बात की। खबर को जानने के बाद हम IPCC की हालिया रिपोर्ट की जो सबसे विशेष बात रही है उस विशेष बात को जानने की कोशिश करेंगे। इसके बाद हम उपनिवेशवाद के अर्थ को भी जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर colonialism का मतलब क्या होता है और colonialism और जलवायु परिवर्तन के बीच संबंध क्या है, colonialism किस तरह से जलवायु परिवर्तन के लिए जिम्मेदार है, उसको भी जानेंगे। इसके अलावा अंत में निष्कर्ष पर बात करेंगे और एक प्रश्न पर भी चर्चा करेंगे। ये जो पूरा विषय है वो सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र एक और सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र तीन से संबंधित है और आप इसे मुख्य तौर पर विश्व इतिहास और जलवायु परिवर्तन जैसे खंडों से जोड़कर देख सकते हैं। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले IPCC की हालिया रिपोर्ट के बारे में कुछ बुनियादी बातें जान लेते हैं। तो हमने पहले ही बात की कि इस बार IPCC ने जो रिपोर्ट जारी की है वो अपने आप में बहुत ज़्यादा विशेष है। क्यों विशेष है? क्योंकि पहली बार इस रिपोर्ट में उपनिवेशवाद शब्द का इस्तेमाल किया गया है, colonialism शब्द का इस्तेमाल किया गया है। रिपोर्ट बताती है कि दुनिया भर में उपनिवेशवाद यानी colonialism ने जलवायु परिवर्तन को बहुत व्यापक स्तर पर प्रभावित किया है और उपनिवेशवाद की वजह से दुनिया भर में जलवायु परिवर्तन के प्रति इस पूरी स्थिति ने, उपनिवेशवाद ने लोगों को बहुत ज़्यादा वल्नरेबल बना दिया है और इसके वर्तमान समय में हमें कई सारे उदाहरण देखने को मिलते हैं, इसके प्रभावों के उदाहरण देखने को मिलते हैं। तो जाहिर तौर पर ये पूरी रिपोर्ट इतनी महत्वपूर्ण क्यों हो जाती है? क्योंकि जो IPCC है वो पिछले 30 सालों से 1920 के बाद से लगातार वैज्ञानिक आधारों पर जलवायु परिवर्तन से जुड़े तमाम मसलों, तमाम विषयों का विश्लेषण कर रहा है। लेकिन पहली बार ये देखने को मिला है जब IPCC ने अपनी रिपोर्ट में जलवायु परिवर्तन और उपनिवेशवाद के बीच संबंध को स्थापित करने की कोशिश की है। तो जाहिर तौर पर ये जो पूरा विषय है, ये प्रत्यक्ष तौर पर जो पश्चिमी देश हैं, उन पश्चिमी देशों की जिम्मेदारी तय करने की बात है, उनका उत्तरदायित्व तय करने की बात है। तो ये तो रिपोर्ट की बात हुई। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं उपनिवेशवाद की। उपनिवेशवाद के अर्थ को समझने की कोशिश करते हैं, इसके इतिहास को जानने की कोशिश करते हैं। तो अगर एकेडमिक टर्म में देखें या ऐतिहासिक संदर्भ में देखने की कोशिश करें तो उपनिवेशवाद का मतलब होगा कि जब कोई देश किसी दूसरे देश पर पूर्ण या फिर आंशिक राजनीतिक नियंत्रण स्थापित कर लेता है, वहां की जो राजनीतिक प्रक्रिया है उस राजनीतिक प्रक्रिया को प्रभावित करने की कोशिश करता है, तो ऐसी स्थिति को हम उपनिवेशवाद कह सकते हैं। इस पूरी घटना के तहत, इस पूरी प्रक्रिया के तहत मुख्य तौर पर जो देश कॉलोनाइज कर रहा है वो अपने आर्थिक फायदों के लिए दूसरे देश के संसाधनों का उपयोग करता है, संसाधनों का शोषण किया जाता है, उनका बहुत ज्यादा प्रयोग किया जाता है, ओवर यूज किया जाता है। तो ऐसे में हम कह सकते हैं कि जो उपनिवेशवाद की धारणा है वो धारणा मुख्य तौर पर दो आयामों पर टिकी हुई है। इसमें पहला आयाम है राजनीतिक शोषण या फिर राजनीतिक नियंत्रण और दूसरा आयाम है आर्थिक नियंत्रण या फिर आर्थिक शोषण। तो ये तो उपनिवेशवाद की परिभाषा हुई। इसके अलावा हमें अक्सर उपनिवेशवाद की प्रक्रिया के तहत ये भी देखने को मिलता है कि इस पूरे प्रोसेस में जो देश कॉलोनी बना रहा है वो देश दूसरे देश पर जबरन तरीके से अपना धर्म स्थापित करने की कोशिश करता है, वहां पर अपनी भाषा को थोपने की कोशिश करता है, अपनी संस्कृति को और अपनी राजनीतिक प्रथाओं को थोपने की कोशिश करता है। और हमें भारत में भी इसके कई सारे उदाहरण देखने को मिलते हैं। भारत में हमें बहुत लंबे समय तक ब्रिटिश राज देखने को मिला था और यही वजह है कि हमें भारत के धर्म, भारत की संस्कृति, यानी इसके अलावा भारत की जो राजनीतिक प्रथाएं हैं, हमारी जो पार्लियामेंट है, इसके अलावा जो भी हमारा वर्किंग प्रोसेस है, उन तमाम चीज़ों पर कहीं ना कहीं ब्रिटिश राज की छाप, ब्रिटिश सरकार की छाप ज़रूर देखने को मिलती है। तो ये भी एक परिणाम हुआ उपनिवेशवाद का। इसके अलावा दुनिया भर में कई जानकार हैं जो उपनिवेशवाद के फायदों को भी देखते हैं। उनका मानना है कि किसी भी देश के विकास के लिए उपनिवेशवाद बहुत ज़रूरी होता है, ख़ासतौर पर जो देश जिनकी सभ्यताएं पिछड़ी हुई हैं उनको सुधारने के लिए उपनिवेशवाद बहुत ज़रूरी होता है, ऐसा कई जानकार मानते हैं। ख़ासतौर पर जो पश्चिमी विश्लेषक हैं वो ऐसा मानते थे, लेकिन दुनिया भर में ऐसे कई जानकार हैं जिनका ये मानना है कि उपनिवेशवाद के फायदों से ज़्यादा तो इस उपनिवेशवाद के नुकसान मौजूद हैं। नुकसान क्या है? तो सबसे बड़ा और सबसे पहला नुकसान यही है कि इस पूरे इस पूरी प्रक्रिया के तहत हमें लोगों का शोषण देखने को मिलता है, लोगों के साथ बहुत ज़्यादा उत्पीड़न किया जाता है, उनसे बहुत ज़्यादा काम लिया जाता है।
इसके अलावा इस पूरे प्रोसेस के तहत हमें उस देश, जो जिस देश पे कॉलोनी बनाई जा रही है, उस देश के संसाधनों का भी शोषण देखने को मिलता है। वहाँ के रिसोर्सेज को बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाता है, वहाँ के रिसोर्सेज को किसी दूसरे देश में ले जाने की कोशिश की जाती है। जैसे भारत में हमें वेल्थ ड्रेन का एक कॉन्सेप्ट देखने को मिला था, जहाँ पर भारत की जो वेल्थ थी, भारत की जो संपदा थी, उस वेल्थ को ब्रिटेन ले जाया जा रहा था। तो ज़ाहिर तौर पर ये बहुत बड़ी धारणा थी और इसको समझना भी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स था। तो ऐसे में ये जो उपनिवेशवाद का प्रोसेस है, ये कॉलोनी के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होता है। तो ये तो उपनिवेशवाद की धारणा की बात हुई। अब आगे बढ़ते हैं और इसके इतिहास को जानने की कोशिश करते हैं, इसकी हिस्ट्री क्या है। तो उपनिवेशवाद की बात करें, प्राचीन उपनिवेशवाद की बात करें तो इसका पहला जिक्र हमें 1550 ईसा पूर्व यानी बीसीई बिफोर कॉमन एरा के आसपास देखने को मिलता है, जब प्राचीन ग्रीस, प्राचीन रोम, प्राचीन मिस्र और फेलिनीशिया जैसे जो क्षेत्र थे, जो साम्राज्य थे, उन क्षेत्रों, उन साम्राज्यों द्वारा अपने आसपास के क्षेत्रों पर विस्तार किया गया, वहाँ पर अपनी कॉलोनी बनाई गई। तो ये तो प्राचीन की बात हुई, लेकिन हम बात करें आधुनिक उपनिवेशवाद की, मॉडर्न colonialism की, तो आधुनिक उपनिवेशवाद की शुरुआत मुख्य तौर पर 15वीं शताब्दी के आसपास तब होती है जब दुनिया भर में एक अन्वेषण युग की शुरुआत होती है। ये जो अन्वेषण युग था ये मुख्य तौर पर यूरोप में शुरू हुआ था और इस पूरी अवधि के तहत मुख्य तौर पर जो यूरोपीय अन्वेषक थे वो यूरोप से परे दूसरे जो व्यापारिक मार्ग थे, इसके अलावा दूसरी जो सभ्यताएँ थीं, उन सभ्यताओं की तलाश कर रहे थे, उन सभ्यताओं की खोज कर रहे थे और इसी खोज की प्रक्रिया से आगे चलकर उपनिवेशवाद की, मॉडर्न colonialism की शुरुआत होती है। पहले पहले उदाहरण की बात करें तो सबसे पहले पुर्तगाली खोजकर्ताओं द्वारा, जो पुर्तगाल के अन्वेषक थे, उन लोगों द्वारा 1419 में उत्तरी अफ्रीकी क्षेत्र पर विजय प्राप्त की गई थी और यहीं से दुनिया भर में colonialism की शुरुआत होती है। इसके अलावा जब सत्रहवीं शताब्दी तक हम पहुँचते हैं तो सत्रहवीं शताब्दी में colonialism अपने चरम पर पहुँच जाता है और ऐसा कहा जाता है कि 18वीं शताब्दी की शुरुआत में दुनिया भर के तकरीबन 25% क्षेत्र पर, 25% भूमि पर ब्रिटिश सरकार का कब्जा था और इसी वजह से कहा जाता था एक समय पर कि ब्रिटिश शासन में कभी भी सूर्यास्त नहीं होता है। तो ये तो उपनिवेशवाद के इतिहास की बात हुई। अब आगे बढ़ते हैं और किस किस तरह से उपनिवेशवाद ने दुनिया भर में जलवायु परिवर्तन को प्रभावित किया और इन दोनों शब्दों के बीच संबंध क्या है, इनके संबंध को जानने की कोशिश करते हैं। तो हमने बात की कि उपनिवेशवाद के तहत होता क्या है। उपनिवेशवाद के तहत मुख्य तौर पर संसाधनों का शोषण किया जाता है, संसाधनों का ओवर यूज किया जाता है। कौन-कौन से संसाधन? तो इसमें मुख्य तौर पर उस देश की खान है, वहाँ की नदियाँ, वहाँ का जो क्षेत्र है, वहाँ की जो भूमि है, वहाँ का जो फॉरेस्ट एरिया है, इन तमाम संसाधनों का ओवर यूज किया जाता है, इनको बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया जाता है। क्यों? क्योंकि जो कॉलोनाइज करने वाला देश होता है वहां पर उसे अपनी संपदा प्राप्त करने के लिए, उसे लाभ कमाने के लिए खदानों की ज़रूरत पड़ती है, सड़कों की ज़रूरत पड़ती है, रेल मार्ग की ज़रूरत पड़ती है और इन तमाम चीज़ों के निर्माण के लिए इन चीज़ों का उपयोग किया जाता है। तो ज़ाहिर तौर पर इसकी वजह से जो मैंग्रोव हैं, जो घास के मैदान हैं, वर्षावन हैं, जो आर्द्रभूमियाँ हैं, इन तमाम चीज़ों को साफ कर दिया जाता है। यहाँ पर नए घर बनाए जाते हैं, रेलवे लाइंस का निर्माण किया जाता है। तो एक तरफ डेवलपमेंट तो हो रहा है, लेकिन उस डेवलपमेंट का जो प्रभाव है वो उस क्षेत्र की इकोलॉजी पर देखने को मिल रहा है। तो यही वजह है कि दुनिया भर में कई जो जानकार रहे हैं, कई जो इतिहासकार रहे हैं, वो उपनिवेशवाद को एक इकोलॉजिकल शासन के तौर पर भी देखते हैं, इकोलॉजिकल गवर्नेंस के तौर पर भी देखते हैं, जहां पर संसाधनों के अति प्रयोग यानी ओवरयूज की वजह से वहां पर प्रदूषण बढ़ता है, वहां पर वनों की कटाई देखने को मिलती है, पेड़ों की कटाई होती है, जिसकी वजह से जो कार्बन कम हो सकता था, जो ऑक्सीजन बढ़ सकता था, उस पर बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा इसकी वजह से हमें पर्यावरण के अनुकूल जो कृषि परंपराएं हैं, उन कृषि परंपराओं को रोक दिया जाता है। जैसे जो हमारे आदिवासी समुदाय हैं, उन्होंने पर्यावरण के अनुकूल कई तरह की कृषि जो प्रैक्टिसेस हैं, जो एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस हैं, उन प्रैक्टिसेस को डेवलप किया है। लेकिन colonialism के प्रोसेस के तहत मुख्य तौर पर जो कॉलोनाइज करने वाला देश होता है वो नई टेक्नोलॉजी लेकर आता है। तो ऐसे में ये जो पुरानी प्रथाएं हैं, जो प्राचीन प्रथाएं हैं, जो टाइम टेस्टेड प्रोसेस है, उन प्रथाओं को समाप्त कर दिया जाता है और नई टेक्नोलॉजी लाई जाती है, जिसकी वजह से हमें उस क्षेत्र के पर्यावरण पर उस टेक्नोलॉजी का बहुत ज्यादा नुकसान देखने को मिलता है। इसके अलावा इस पूरी स्थिति के तहत, कॉलोनाइजेशन के प्रोसेस के तहत उस क्षेत्र जहां पर कॉलोनी बनाई जा रही है, उस क्षेत्र की स्थानीय फसलों के बजाय वहां पर कैश क्रॉप्स को पेश किया जाता है। जो जिन क्रॉप्स की वजह से, जिन फसलों की वजह से फायदा होता है, उन फसलों को पेश किया जाता है। तो ऐसे में इस प्रोसेस की वजह से एक तरफ तो कॉलोनाइज करने वाले देश को फायदा होता है, वहीं दूसरी तरफ जिस क्षेत्र में इस तरह का प्रयोग किया जा रहा है उस क्षेत्र की इकोलॉजी को बहुत ज्यादा, उस क्षेत्र के पारिस्थितिकी तंत्र को बहुत ज्यादा नुकसान झेलना पड़ता है। अब हम भारत का उदाहरण ले सकते हैं। भारत में ब्रिटिश सरकार द्वारा कपास और चाय को पेश किया गया था, इंट्रोड्यूस किया गया था, लेकिन इन दोनों फसलों की वजह से भारत की इकोलॉजी पर बहुत ज्यादा नुकसान देखने को मिला था। तो ये तो दूसरा उदाहरण हुआ। इसके अलावा जब हमें जब कॉलोनाइजेशन का प्रोसेस होता है तो इस पूरे प्रोसेस के दौरान खनन पे भी बहुत ज़्यादा जोर दिया जाता है। रेल के निर्माण के लिए, सड़कों के निर्माण के लिए इसकी ज़रूरत पड़ती है, संसाधनों की ज़रूरत पड़ती है। तो जाहिर तौर पर इसकी वजह से भी उस देश पर बहुत ज़्यादा नुकसान देखने को मिलता है और ये नुकसान बहुत लंबे समय तक रहता है, क्योंकि अब इस नुकसान की हमें आदत पड़ गई है, ये हमारी दैनिक दिनचर्या का हिस्सा बन गया है। तो ऐसे में इससे अपने आप को छोड़ना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो ये तो प्रभाव की बात हुई, दोनों के बीच संबंधों की बात हुई। अब आगे बढ़ते हैं और अंत में इस पूरे विषय से जुड़े निष्कर्ष की बात कर लेते हैं। तो जाहिर तौर पर हम कह सकते हैं कि IPCC ने जो हालिया रिपोर्ट जारी की है, वो रिपोर्ट अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। क्यों? क्योंकि ये पहली बार है जब किसी रिपोर्ट में IPCC ने अपनी किसी रिपोर्ट में उपनिवेशवाद शब्द का इस्तेमाल किया है और अब तक पूरी स्थिति में जलवायु परिवर्तन के अध्ययन में उपनिवेशवाद पर बहुत ज़्यादा जोर नहीं दिया जा रहा था, लेकिन ये पहली बार है जब इतना ज़्यादा जोर दिया गया है। तो जाहिर तौर पर इसकी वजह से हमें जलवायु परिवर्तन के अध्ययन में एक नया डायमेंशन देखने को मिलेगा, एक नया आयाम देखने को मिलेगा। और जब इस पूरे आयाम को समझते हुए नीति निर्माताओं द्वारा जलवायु परिवर्तन के लिए नीतियों का निर्माण किया जाएगा तो जाहिर तौर पर वो उपनिवेशवाद को भी एक महत्वपूर्ण कारक के तौर पर देखेंगे और इस पूरे प्रोसेस के जरिए, इस पूरे विचार के जरिए हम बेहतर उपायों का उपयोग कर सकेंगे, हम बेहतर उपाय स्थापित कर सकेंगे, जिसके माध्यम से जलवायु परिवर्तन से निपटना और ज़्यादा आसान हो सकेगा। तो ये तो निष्कर्ष की बात हुई। अब अंत में इस पूरे विषय से जुड़े प्रश्न की बात कर लेते हैं। प्रश्न बहुत ज़्यादा स्पष्ट सा है। आज का हमारा प्रश्न है कि जलवायु परिवर्तन और उपनिवेशवाद के बीच संबंधों का विश्लेषण कीजिए। यानी आपको बताना है कि जो climate change है, इसके अलावा जो colonialism है, उन दोनों के बीच आखिर संबंध क्या है, आपको इन संबंधों की व्याख्या करनी है। इसके अलावा आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में किन किन फसलों को पेश किया गया था। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में जिन बिंदुओं पर चर्चा की गई है वो आपको समझ में आएंगे और यदि आपके प्रश्न पत्र में इनसे जुड़ा कोई भी सवाल आता है तो आप उसे आसानी से हल कर सकेंगे। इस तरह की दूसरी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा दृष्टि संस्थान द्वारा प्रीलिम्स की परीक्षा को नज़र रखते हुए, इसको ध्यान में रखते हुए एक नया प्रोग्राम शुरू किया गया है जिसका नाम है पीटी रिवीजन। इस पूरे प्रोग्राम के तहत मुख्य तौर पर आपके रिवीजन के लिए जो ज़रूरी खबरें हो सकती हैं उन खबरों को एक वीडियो फॉर्म में, एक कंसाइज वीडियो फॉर्म में आपके सामने पेश किया जाएगा, जिस प्रोग्राम की शुरुआत आज से ही हुई है। आज आप जाकर इकोनॉमिक्स का वीडियो देख सकते हैं, कल पॉलिटी का वीडियो आएगा और इसी तरह से हफ्ते भर में आपके लिए तमाम वीडियोस पेश किए जाएंगे। तो जाहिर तौर पर ये जो वीडियो होंगे वो आपके लिए, आपके प्रश्न पत्र के लिहाज से, आपकी तैयारी के लिए बहुत ज़रूरी साबित होंगे। तो इन वीडियो को देखना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।